अगर आपने भी अपना कोई भी सिम किसी दूसरी कंपनी में पोर्ट करवाया है और अभी तक आपका जो सिम है वो पोर्ट नहीं हो पाया है, teen din se jyada ho gaye lakin आपका sim port nahi hua है, तो आप इसका स्टेटस कैसे चेक करेंगे, आप कैसे पता लगाएंगे कि आपका जो सिम है वो अभी तक पोर्ट क्यों नहीं हुआ है। अगर आपका sim port होगा तो अभी और कितने दिन लगेगा, उसका स्टेटस कैसे चेक करेंगे, ये कैसे पता लगाएंगे कि आपका जो सिम अभी तक पोर्ट नहीं हुआ है, उसकी रिक्वेस्ट कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो गई है। इस वीडियो में हम आपको सारी जानकारी देने वाले हैं। तो इसके लिए आपको मैं एक बात पहले आपको बता देता हूं कि सबसे पहले तो आपको ये चेक कर लेना है या आपको ये श्योर कर लेना है कि आपका जो सिम है वो आपने अपने लोकल स्टेट में ही पोर्ट करवाया है या नहीं। अगर आप अपने लोक अपने लोकल स्टेट में ही आपने sim port करवाया होगा, जिस जिस स्टेट का आपका सिम है, अगर आप उसी स्टेट में मान लीजिए कि आप यूपी के हैं और आपने अपने सिम को यूपी में ही पोर्ट करवाया है तो तीन से पाँच दिन के बीच में आपका सिम एक्टिवेट हो जाता है। बीच में अगर कोई भी छुट्टी फंस जाती है तो उसका एक दो दिन बढ़ जाता है। और अगर आपने मान लीजिए कि आपका सिम यूपी का है, अगर आप दूसरे स्टेट में जाते हैं, आप गुजरात में जाते हैं या दिल्ली जाते हैं, किसी भी दूसरे स्टेट में आप जाते हैं और वहाँ पे आप अपना सिम पोर्ट करवाते हैं किसी दूसरे स्टेट में, तो वहाँ पे आपको पाँच से सात दिन का टाइम लग जाता है। और इस बीच में अगर कोई भी छुट्टी फंस जाती है एक दिन या दो दिन, तो वो छुट्टी के जो फंसती है उसका एक दो दिन और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरीके से आप सबसे पहले तो ये श्योर कर लीजिए। अब अब आपको मैं बताता हूँ कि आप अपने सिम का स्टेटस कैसे चेक करेंगे कि आपका जो सिम है वो पोर्ट हुआ तो अभी तक क्यों नहीं हुआ, और अगर अभी तक नहीं हुआ है तो वो कब होगा, उसका डेट वगैरह आप कैसे निकालेंगे। तो इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, अगर आपने जियो का sim port किया है किसी दूसरी कंपनी में, आपका जो आपने जो sim port किया वो जियो का है और वो किसी दूसरी कंपनी में आप उसको पोर्ट करवा रहे हैं जियो के सिम को, एयरटेल में, आइडिया में, बीएसएनएल में, वोडाफोन पे, कहीं पे भी, तो उसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको अपनी वही सिम से आपको एक मैसेज करना होगा। मैसेज करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको एक मैसेज भेजना है six double zero six double zero six double zero six double zero. ये आप आपको एक नंबर दिख रहा है, देखिए सिक्स, इसके बाद यहाँ पे आपको चार जीरो लगाना, फिर सिक्स, फिर चार जीरो। इस नंबर पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिख के आपको एक मैसेज भेज देना है। पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल के भेजेंगे अपनी वही जियो के सिम से जिसको आपने पोर्ट के लिए दिया हुआ है वही सिम से, तो आपको एक रिटर्न मैसेज प्राप्त होता है जिसमें आपको ये बताया जाता है कि यहाँ पे आपका जो सिम है वो कब पोर्ट होगा, उसमें एग्जिट डेट और टाइम वगैरह दिया रहता है। और जिस डेट या टाइम पे आपका सिम बंद होता है उसके ठीक तीन घंटे के बाद आपका जो आपको जो नया सिम दिया गया था पोर्ट के टाइम पे, वो सिम आपका एक्टिवेट हो जाता है। उस सिम को आप लगा के अपने फ़ोन, उस सिम को आप वेरीफाई कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। लेकिन अगर आपके पास जियो का सिम नहीं, किसी दूसरी कंपनी का सिम है, मान लीजिए कि वोडाफोन का था भी, यानी वोडाफोन आइडिया या बीएसएनएल या एयरटेल का सिम है, तो इसके लिए आपको अपने नज़दीकी रिटेलर के पास आपको जाना होगा अपना आधार कार्ड लेके। जिस भी रिटेलर से आपने sim port की प्रोसेस करवाई थी तो वो सिम की पोर्ट की प्रोसेस वो रिटेलर चेक करेगा। अगर आपकी सिम की रिक्वेस्ट अभी प्रोसेस प्रोसेस में होगी तो वो रिटेलर बता देगा कि आपका जो सिम है वही प्रोसेस में है, और अगर रिजेक्ट हो गई होगी तो वो भी आपको रिटेलर बता देगा कि आपका जो सिम का जो प्रोसेस है, port process, वो रिजेक्ट हो गई है। कई बार आपका आधार कार्ड कुछ आधार कार्ड का जो क्लियरिटी वगैरह रहती है, जैसे आपकी फ़ोटो वगैरह जो ली जाती है उसकी क्लियरिटी वगैरह के कारण आपका जो port process वो रिक्वेस्ट रिजेक्ट कर दी जाती है। तो उस टाइम पे जब अपना आधार कार्ड लेके जाइएगा तो दोबारा से आपकी वो प्रोसेस वहाँ पे करके और पोर्ट रिक्वेस्ट भेज देंगे। इसके बाद आपका जो सिम है वो पोर्ट हो जाएगा।